आप सब कैसे हो हां अच्छे आप बहुत अच्छे हो मैं भी बहुत अच्छी हू हां तो मैं दिया शिम्रुकाइट आप लोग जानते हो कि अब भी हम लोग क्या कहने वाले हैं ओके मैं बताती हूँ अभी हम लोग धा से शुरू होने वाले कुछ शब्स सीखेंगे हां तो आप लोग जल्दी से शिम्रुक लेकर तयार हो जाओ ओके आप लोग तयार हो गए हां वेरी गुड अभी तो पेज ओपिन करना है है ना हां अभी आप लोग जल्दी से शुर्ण अक्षर बुक के 3,4,34 नमबर पेज ओपिन कर लो ओपिन कर लिए हां तो देखो ऐसे एक पेज दिख रहे हो है ना हां यह देखो यहां पर यह कौन से बन है धा हां वेरी गुड मेरे साब सब बोलो यह धा है हां अभी देखो यहीं से हम लोग धा से शुरू होते है ऐसे कुछ शब सीखेंगे हां तो सब से पहले देखो यह क्या है धकन धा से धकन पिर से बोलो धा से धकन वेरी गुड अभी देखो यह क्या है ढुलक धौसे धौलक very good ये ढोलक क्या है एक instrument है हां और ये ढोलक बजाने से बहुत अच्छाएक साउंड होते है है हां और एक बार बोलो जोसे ढोलक very good अभी ये देखो ये क्या है धाल धौसे धाल very good अब ये देखो ये क्या है डफली बोलो मेरे साथ साथ धौसे डफली हाँ वेरी गुद डफली भी एक इंस्ट्रॉमेंट है डफली बजाने से भी बहुत अच्छा साउंड होते हैं तो मेरे साथ साथ और एक बार बोलो धौसे डफली हाँ वेरी गुद तो देखो यहाँ पर हम लोग कौन कौन से सब्स देखे धौसे धकन धौसे धोलक धौसे धाल धौसे टफली हाँ वेरी गुड अभी देखो यहाँ पे एक छोड़ी सी प्यारी सी राइम है हाँ अभी हम लोगों को यह राइम एक साथ रिसाइट करना है चलो मेरे साथ साथ आप लोग रिसाइट कर धौ से धोलग धम धम बचती जाए सबको अपनी ताल पर नचाए हाँ very good अभी देखो यहाँ पर यह कौन से बन है धौ हाँ very good यहीं से हम लोग सीखेंगे कि धौ कैसे लिखना है तो देखो सबस्थ पहले यह धौ पर उंगले चलवाओ एकडी रेखा मिरता सब करो एकडी रेखा पर यहां से ऐसे एकडी रेखा को ऐसे घुमाना है फिर मात्रा धौ हाँ फिर से करो छोटी से खडी रेखा ऐसे घुमा कर ऐसे घुमा कर मात्रा धौ तो धौ कैसे लिखना है बोलो छोटी से खडी रेखा पर यहां से ऐसे घुमा कर ऐसे घुमा कर मात्रा, धौ, हाँ, वेरी गूट, अभी तो आप लोग धौ से शुरू होने वाले चार शब्द सीखें, है ना, हाँ, अभी क्या करना है, घर पे फिट से अच्छे से ये लेसन को रिवाइस करना है, करोगे ना, हाँ, वेरी गूट, आज के लिए इतना साही, हाँ, बाँ बाँ पू ना, सी यू सून, बाँ बाँ